शिक्षा पर नेल्सन मंडेला का एक कथन काफी प्रचलित है। शिक्षा सबसे शक्तिशाली हथियार है जिसका उपयोग आप दुनिया को बदलने के लिए कर सकते हैं। ये वाक्य भारत की नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस में एक लक्ष्य की तरह परिलक्षित हो रहा है। इसीलिए शिक्षा नीति दो हज़ार बीस आज अंतर्राष्ट्रीय पटल पर चर्चा का विषय बन रही है। केंद्र सरकार से मंजूरी प्राप्त शिक्षा नीति दो हज़ार बीस से जुड़े कुछ अहम सवालों के जवाब के लिए nagrik news ने मानव संसाधन विकास मंत्रालय में सचिव रह चुके और एन सी ई आर टी के पूर्व निदेशक और जाने माने शिक्षाविद प्रोफेसर J S Rajput से बातचीत की। आइए आपको सुनाते हैं प्रोफेसर से बातचीत के कुछ मुख्य अंश।
ये नीति चौंतीस साल बाद के बनी के बाद आई है और इसमें करीब पाँच वर्ष का समय लगाया गया है बनाने में। पिछले चौंतीस साल में आप देखिए कितने बड़े परिवर्तन हमारे चारों तरफ हो गए हैं और शिक्षा का मूल उद्देश्य होता है कि वह परिवर्तनों को दिशा दे और जो आवश्यकताएं और अपेक्षाएं उभर रही हैं उनके अनुसार भी अपने को ढालती रहे। इन चौंतीस वर्षों में शिक्षा नीति को बहुत पहले आना चाहिए था, लेकिन अब जो हमारे सामने नीति आई है वो बहुत गहन विचार विचार विमर्श के बाद आई है। लाखों लोगों की राय ली गई है। इसके लिए दो समितियां बनाई गई थी। पहली एक टी एस आर सुब्रमण्यम की अध्यक्षता में बनी थी और एक समिति श्री कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में बनी। पहली समिति में मैं भी एक सदस्य था और मैंने देखा कि लाखों लोगों ने पत्र लिखे, लाखों संस्थाओं ने पत्र लिखे, हर पंचायत से पूछा गया कि शिक्षा में क्या परिवर्तन होना चाहिए और उसमें कुछ चीज़ें विशेष रूप से निकली हैं जिनका मैं आपके सामने जिक्र करता हूँ। जैसे बस्ते का बोझ बहुत बढ़ रहा था, बच्चों पर पाठ्यक्रम का बोझ बढ़ा रहा था, बहुत तनाव होता था। परीक्षाओं को लेकर के सारे देश में तनाव पैदा हो जाता था जब बोर्ड की परीक्षाएं होती थी। माता पिता, पालक, बच्चे सभी परेशान रहते थे। एक एक अंक के लिए प्रतिस्पर्धा थी। परीक्षा से जो भय उत्पन्न होता था उससे हजारों बच्चे प्रतिवर्ष आत्महत्या कर लेते थे। तो ये बड़ी समस्या थी। इस नीति में कहा गया है कि हम बस्ते का बोझ कम करेंगे, हम परीक्षा को इस तरह से लाएंगे कि केवल याद करने की स्थिति न रहे, बच्चे सोचना प्रारंभ करें। क्योंकि हमारे यहाँ जो बड़े दार्शनिक हुए जिन्होंने शिक्षा में हमें राय दी और जिन्हें हमें मानना चाहिए, उसमें गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा था कि हर बच्चे को भगवान दो वरदान देता है, पहला पावर ऑफ आइडियाज, विचारों की शक्ति, और दूसरा पावर ऑफ इमेजिनेशन, कल्पना की शक्ति। बच्चे कितनी कल्पनाएं करते हैं, हम सब अपने घरों में देखते हैं, लेकिन जब वो स्कूल जाते हैं तो बंधन में आ जाते हैं। उनको कहा जाता है कि नहीं, तुम्हें यही पढ़ना है, यही किताब है, यही पाठ है, इसी पे उत्तर देना है।
अब ऐसा नहीं होगा। अब वो कह रहे हैं कि बच्चे पाठ पढ़ेंगे लेकिन उस ज्ञान का उपयोग करना हम उनको सिखाएंगे। वो प्रश्न जब पूछेंगे तो प्रश्न ही नहीं पूछेंगे कि वो जो आपने प्रमेय पढ़ा है या जो फार्मूला पढ़ा है उसको दोबारा लिखिए, नहीं, उसका उपयोग कहाँ होता है, कैसे होता है। तो ये बहुत बड़ा परिवर्तन होगा। बच्चों की विचार शक्ति बढ़ेगी, सोचने की शक्ति बढ़ेगी, और जब ये दोनों चीज़ें बढ़ती हैं तो सक्रियता बढ़ती है, जिज्ञासा बढ़ती है, उससे सृजनात्मकता बढ़ती है, क्रिएटिविटी बढ़ती है। और जब क्रिएटिविटी बढ़ती है तो ऐसे बच्चे नवाचार, नई चीज़ों को खोजने में मन लगाते हैं। स्कूल इसमें मदद करेंगे। कुछ दिन पहले अटल टिंकरिंग लैब की स्थापना हुई थी, इसीलिए हुई थी अगर बच्चा कोई प्रयोग करना चाहता है तो वो कर सके। हमारे देश में ऐसा ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिन पर आपके साथ मैं चर्चा करना चाहता हूँ। देखिए, जब डॉक्टर कोठारी का कमीशन दो हज़ार चौंसठ छियासठ में बना था, उसके आधार पर पहली शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ में बनी थी।
कैसे संभव?
उसके बाद की शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में बनी, जो उन्नीस सौ बानवे में फिर से देखी गई थी, लेकिन वो छियासी की नीति मान के चलिए। कोठारी कमीशन के बाद से ही ये बात उठी है कि छः प्रतिशत जी डी पी का होना चाहिए, लेकिन हुआ नहीं। आज भी चार दशमलव चार के आसपास हुआ है कुल मिलाकर के, राज्य का उसका मिलाकर के। देश जब स्वतंत्र हुआ था तो उसके सामने बड़ी समस्याएं थी, गरीबी थी, भूखमरी थी, आज भी आज भी समस्या है। तो देश को अपनी प्राथमिकताएं स्थापित करने में ये सब भी देखना पड़ता है। ये माना जाता है कि शिक्षा में किया हुआ निवेश सबसे अधिक लाभांश देता है, लेकिन हम अभी कर नहीं पाए हैं। इस बार भी सरकार की तरफ इस नीति में ये अपेक्षा की गई है कि ऐसा किया जाएगा और संभवतः सरकार इसमें करेगी भी। लेकिन आप ये जानिए कि हम सभी इस बात को मानते हैं जो शिक्षा से जुड़े हैं कि किसी भी नीति का क्रियान्वयन इस पर निर्भर करता है, दो तथ्यों पर निर्भर करता है कि, कि उसके लिए अपेक्षित संसाधन है या नहीं, और दूसरा जो लोग उसका क्रियान्वयन करेंगे उनकी उनका प्रशिक्षण कितना सही है, उनकी लगनशीलता कितनी है, उनकी कर्मठता कितनी है, और वे स्वयं इससे सहमत है या नहीं। नीति तो तभी सफल होगी, वह तभी सही ढंग से लागू होगी जब प्राइमरी कक्षा का अध्यापक भी इसको समझे कि नई शिक्षा नीति में क्या कहा गया है, कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे, वैसे प्रश्न कैसे बनाए जाएंगे, मूल्यांकन कैसे होगा, ये सब समझाना पड़ेगा। लेकिन आपके प्रश्न का उत्तर यही है कि संसाधनों की कमी रही है। हमारे सरकारी स्कूलों की ओर मैं विशेष रूप से कहता हूँ, और मैं एक वाक्य कहता हूँ जो मैं दोहराता रहता हूँ हर बार, कि भारत के समेकित और समग्र विकास का रास्ता गांव के प्राइमरी स्कूल से होकर जाता है। जब तक गांव का प्राइमरी स्कूल सही स्थिति में नहीं आएगा, जब तक उन बच्चों को माता पिता विश्वास के साथ वहाँ नहीं भेजेंगे जब तक ये स्थिति खत्म नहीं होगी कि सरकारी स्कूलों में हम तभी भेजेंगे जब हमारी सामर्थ्य निजी स्कूल में भेजने की नहीं है, तब तक कोई भी बड़ी नीति पूर्ण रूप से सफल नहीं हो पाएगी। अतः मैं चाहूँगा कि सरकार, राज्य सरकार, केंद्र सरकार सभी मिलकर सरकारी स्कूलों की स्थिति इतना सुधारें कि लोग वहाँ पर अपने बच्चों को उसी ढंग से भेजने लगे जैसा कि उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ साठ में था। हर जिले में सरकारी स्कूल की ख्याति सबसे अधिक थी, उसकी साख सबसे अधिक होती थी और ये दुर्भाग्य है कि धीरे धीरे वो साख कम हो गई। पिछले वर्षों में जो स्थितियां बनी हैं उसमें करीब पैंतालीस से अड़तालीस प्रतिशत बच्चे निजी स्कूलों में पढ़ने लगे और उससे भी अधिक चिंताजनक स्थिति यह बनी है कि सरकारी स्कूलों में कमियां हर तरफ बढ़ती गई हैं, जो स्थितियां लगातार नीचे जाती रही। सरकारी स्कूलों का चलाना मुख्य रूप से राज्य सरकारों का काम है। केंद्र सरकार सहायता कर सकती है, उनको दिशा निर्देश दे सकती है, बात कर सकती है, लेकिन वो समवर्ती सूची में आती है शिक्षा। इसलिए हमें कहना पड़ेगा कि जब राज्य सरकारें अध्यापकों की नियुक्तियां नहीं करती हैं या थोड़े से मानदेय पर उनकी नियुक्तियां करती हैं तो वे अपना कर्तव्य नहीं निभा रही होती हैं और ये चीज़ें बढ़ती गई। हम हमारे पास ऐसे आंकड़े आते हैं, आप लोगों को मालूम है कि दस लाख बारह लाख अध्यापकों के पद रिक्त हैं। बिहार और उत्तर प्रदेश में लाखों अध्यापकों के पद रिक्त हैं। इससे किसे नुकसान होता है? इससे सबसे बड़ी हानि समाज के कमजोर तबके को होती है जिसको शिक्षा की सबसे अधिक आवश्यकता है। और इस आवश्यकता पूर्ति के लिए सबसे पहली शर्त यही है कि राज्य सरकारें अपने प्रशिक्षण प्रशिक्षण संस्थानों को उचित ढंग से चलाएं। ऐसे बहुत से आपको सरकारी संस्थान मिलेंगे जहां बी एड और एम एड का प्रशिक्षण होता है, जहां अध्यापक ही नहीं नियुक्त होते हैं, जहां केवल डिप्टेशन पर राजनीतिक कारणों से लोगों को लाके रख दिया जाता है, वे पढ़ाते हैं और वे पूरी तरह सक्षम नहीं होते हैं। तो शिक्षा की गुणवत्ता के आधार पर हर क्षेत्र में गुणवत्ता बढ़ती है। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि हमें स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि उस शिक्षा का कोई अर्थ नहीं है जो मनुष्य का चरित्र निर्माण नहीं करती है, जो मानवीय मूल्य नहीं सिखाती। और ये कहाँ सिखाया जा सकता है? ये अध्यापक जहाँ प्रशिक्षित होते हैं वहीं सिखाया जाता है। अगर एक चरित्रवान अध्यापक स्कूल में होता है, ईमानदारी से पढ़ाता है, पढ़ कर के पढ़ाता है, तैयारी करता है, बच्चों से प्यार करता है, तो निश्चित रूप से ये बच्चे चाहे इंजीनियर बने, चाहे डॉक्टर बने, चाहे नेता बने, ये भी ईमानदार होंगे। देश में अच्छा वातावरण बनाने के लिए, भ्रष्टाचार से मुक्त पाने के लिए सबसे बड़ा केंद्र जो है वो शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान है। अगर वहाँ के अध्यापक संतुष्ट हों, कर्मठ हों, उनकी आवश्यकताओं की पूर्तियाँ राज्य सरकारें केंद्र सरकार करें, तो उसका प्रभाव सारे देश पर पड़ेगा। मैं आपको एक उदाहरण देना चाहता हूँ जो मैं समझता हूँ सभी लोग जाने।
उन्नीस सौ चौंसठ में और उन्नीस सौ छियासठ में जो एक शिक्षा आयोग की रिपोर्ट आई थी, जिस पर हमारी उन्नीस सौ अड़सठ की नीति बनी, उसे कोठारी कमीशन कहते हैं। और उसका जो शीर्षक है, शीर्षक है एजुकेशन फॉर नेशनल डेवलपमेंट, राष्ट्रीय विकास के लिए शिक्षा। करीब पच्चीस साल बाद डॉक्टर कोठारी जो उसके अध्यक्ष थे, बहुत बड़े शिक्षाविद थे और बड़े ही सम्माननीय भौतिक शास्त्री भी थे, इलाहाबाद विश्वविद्यालय के पढ़े थे, जहां मैं भी पढ़ा हूं, मुझे बहुत स्नेह करते थे। पच्चीस साल बाद उनसे पूछा गया कि अगर आप फिर से अध्यक्ष हो जाएं, फिर से आपको नीति बनानी पड़े तो आप क्या परिवर्तन करेंगे? तो डॉक्टर कोठारी ने कहा, मैं उसका शीर्षक बदल दूंगा। क्या करेंगे? मैं उसका अब नई रिपोर्ट का शीर्षक रखूंगा, चरित्र निर्माण के लिए शिक्षा, एजुकेशन फॉर कैरेक्टर बिल्डिंग। लोगों ने पूछा क्या फर्क है? कहा फर्क यह है कि उन्नीस सौ साठ के आसपास जो देश हमारे ऊपर शासन करते थे पश्चिम के, उनके पास उनका प्रभुत्व समाप्त हो गया था। वो किसी तरह इन देशों में फिर से अपना प्रभाव डालना चाहते थे, तो वो हमें कहते थे कारखाने लगाओ, भाखड़ा नंगल भाखड़ा नंगल बनाओ, बोकारो में कारखाना, यहाँ का, ये सब उन लोगों की राय होती थी। वे हमें सहायता भी देते थे, अपने विशेषज्ञ भी देते थे, विचार भी देते थे, हमारे पास थे नहीं। अगर डॉक्टर कोठारी ने कहा, अगर उस समय हमने ऐसी नीति बनाई होती कि बच्चों का चरित्र निर्माण करेंगे तो हमारा भाखड़ा नंगल थोड़ी देर में बनता, दस साल बाद कारखाना थोड़ी देर में बनता, लेकिन जो इंजीनियर बनता वो जीवन भर ईमानदारी से काम करता, जो डॉक्टर बनता वो कमीशन नहीं लेता। और देश में लोग जो सबसे नीचे तबके के हैं, जिन्हें गांधी जी कहते थे कि जो व्यक्ति अंतिम क्षेत्र पंक्ति के अंतिम छोर पर खड़ा है, उसके प्रति उनके मन में सहानुभूति होती। इस नीति में कहा गया है कि हर बच्चा दस दिन तक बैगलेस, बिना किसी बस्ते के, किसी कारीगर के साथ काम करेगा, गांव का हो शहर का हो, उसको जानेगा समझेगा। अगर वो लकड़ी का काम कर रहा है तो दस दिन यही करेगा। ऐसा जब होता है, दुनिया के बहुत से देशों में ऐसा किया गया है, तो बच्चे का आत्मविश्वास बढ़ जाता है। भले ही वो वकील बन जाए, मगर अगर कोर्ट बंद हो जाए, बहुत सी परिस्थितियां बनी है, तो हाथ से भी कुछ बना सकता है, कमा सकता है। वो किसान का काम करने में शर्माएगा नहीं, सफाई का काम करने में शर्माएगा नहीं। दुनिया में जापान जैसे देश जो बहुत ही द्वितीय विश्व युद्ध में सबसे अधिक अपमानित और ध्वस्त देश थे, वो कैसे आगे बढ़े? वे शिक्षा नीति के कारण बढ़े। उन्होंने अपने बच्चों को और अध्यापकों को कहा कि हमने कहाँ से चलकर हम आए, हम सबसे खराब थे, सबसे ज़्यादा हमें नीचे माना जाता था। आज दुनिया में सबसे अच्छा प्रोडक्ट कहाँ का होता है? जापान का होता है। कैसे हुआ? मैं वहाँ जाता था, मैंने पूछा, उन्होंने कहा हमने अपने स्कूलों को ध्यान दिया, हमने अपने अध्यापकों से कहा कि देश का निर्माण सचिवालय में नहीं होता है, देश का निर्माण अध्यापक करता है, क्योंकि वो व्यक्ति बनाता है, चरित्र बनाता है। तो इस नई शिक्षा नीति में मानव मूल्यों की बात कही गई है, भारत की संस्कृति से जोड़ने की बात कही गई है। यह भी कहा गया कि हर देश की शिक्षा व्यवस्था की जड़ें गहराई तक उस देश की मिट्टी में जानी चाहिए। जो पाठ पर्यावरण शिक्षा के लिए मुझे त्रिपुरा में पढ़ाना है, वो पाठ मैं त्रिपुरा में नहीं पढ़ा सकता, क्योंकि मेरा देश बहुत फैला हुआ है, बहुत बिखरा हुआ है। उसकी एकता को बच्चे को मुझे समझाना है। सबसे बड़ी बात बच्चों को ये सिखाना है, जो इसमें रखा गया है, लर्निंग टू लिव टुगेदर, विविधताओं के साथ उनको स्वीकार करते हुए साथ साथ रहना सीखना। मेरे बगल में जो मेरा साथी कक्षा में बैठा है, अगर मैं उसके धर्म के बारे में जानता हूँ तो मैं पाऊंगा क्या वहाँ भी सच्चाई की जीत है, यहाँ भी, मेरे यहाँ भी है। सत्य की बात हर जगह है, अहिंसा की बात हर जगह है, शांति की बात हर जगह है, सही आचरण की बात हर जगह है। तो इससे क्या होता है, लोगों में जुड़ाव पैदा होता है और ये देश की सबसे बहुत बड़ी आवश्यकता है। जो लोग इसकी आलोचना कर रहे हैं उन्हें सोचना चाहिए कि ये कोई पिछले छः साल में नहीं बढ़ा है, ये कितने वर्षों में बढ़ा है, इस पर ध्यान देना चाहिए। क्यों बढ़ा है, इस पर ध्यान देना चाहिए। अगर इसको रोकना था तो ये काम उन्नीस सौ पचपन, साठ, पैंसठ तक होना चाहिए था। उस समय तो हमने निजी स्कूलों को बढ़ने दिया। हमने ये सोचा कि अगर सभी लोग, हमने अंग्रेजी के स्कूल स्थापित किए, अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाने लगे, वो समय था ये फैसला करने का कि हर बच्चे को मातृभाषा में शिक्षा दी जाएगी। दुनिया भर में दी जाती है। जापान की मातृभाषा में शिक्षा होती है, शोध होता है। रूस में मातृभाषा में होता है, जर्मनी में मातृभाषा में होता है, फ्रांस में मातृभाषा में होता है। हमारे देश में, इतने बड़े देशों में हम एकमात्र हैं जहाँ पर हमारे देश की कोई भाषा नहीं। हमारी बड़ी बड़ी भाषाएं हैं, उनमें बड़ा अच्छा साहित्य है, विश्व प्रसिद्ध साहित्य है। बंगाली लीजिए, तेलुगु लीजिए, तमिल लीजिए, मराठी लीजिए, कोई भी भाषा आप ले लीजिए। हमने अपनी भाषाओं को ध्यान नहीं दिया। हमें लगा हम अंग्रेजी पढ़ाएंगे तो हमारा वर्चस्व बना रहेगा। जो अंग्रेजों के द्वारा स्थापित वर्ग था उसने अपना वर्चस्व बनाने के लिए प्रारंभिक वर्षों में एक ऐसी गति पैदा कर दी, ऐसा प्रवाह पैदा कर दिया कि हर बच्चे को लगता है कि अंग्रेजी जानना आवश्यक है। सरकारी नौकरियों में उस समय ये करना चाहिए था कि हर बच्चा जो अपनी मातृभाषा में पढ़कर आता है हम उसे भी स्वीकार करेंगे, हम उसे बैठाल के छः महीने में अंग्रेजी सिखा देंगे।
दुनिया में बहुत देश ऐसे कर रहे हैं। मैं वियतनाम गया था, मैंने बहुत से बोर्ड देखे, छः महीने में अंग्रेजी, तीन महीने में अंग्रेजी। मैंने पूछा, उन्होंने कहा हम शिक्षा मातृभाषा में देते हैं, लेकिन अंग्रेजी हम तीन महीने में बोलने लायक सिखा देते। तो वो हमने किया नहीं। अब ये प्रवाह इतना तेज हो गया है, निजी स्कूल इतने ज़्यादा हो गए हैं, लोगों की दौड़ और इच्छाएं इतनी बढ़ गई हैं कि इसको रोक पाना संभव नहीं है। निजी दूसरी बात, सरकार सारी शिक्षा का खर्च नहीं उठा पाएगी, ये भी सब लोग जानते हैं। इसलिए अब एक ही विकल्प बना है कि जो निजी स्कूल हैं वे किसी तरह का शोषण न कर सकें, इसको व्यापार न बना सकें और सरकार इसको देखे। और दूसरा काम सरकार ये करे कि सरकारी स्कूलों को उनका स्तर ऊंचा उठाए, उनकी साख बढ़ाए और इस स्थिति में लायक लोग वहाँ पर अपने बच्चों को मन से भेजने लगे, मजबूरी में न भेजे, अपने मन से भेजे। पाठ्यक्रम नया बनना है। पाठ्यक्रम तो दो हज़ार पाँच में बना था और वो राजनीतिक कारणों से बना था, क्योंकि उन्हें जो दो हज़ार में बना था उसको हटाना था, इसलिए मैं तो उसको कहता हूँ तो वो तो नष्ट करने का काम था उस समय। ये दुर्भाग्य है कि पाठ्यक्रम अभी तक नहीं बदला है। हर पाँच साल बाद बदलना चाहिए, दुनिया भर में बदलता है। और मैं समझता हूँ शिक्षा नीति के आने के बाद इसे गति मिलेगी और बस्ते का बोझ कम करने की जो प्रक्रिया है उस कारण जो अनावश्यक चीज़ें बच्चों को पढ़नी पड़ती थी वो हटा दी जाएंगी। और निश्चित रूप से अब जो नया पाठ्यक्रम बनेगा उसमें बच्चों को ये सिखाया जाएगा कि आगे कैसे सीखना है, स्वाध्याय पर जोर होगा। दूसरा एक शब्द है लर्निंग टू लर्न, ये सीखना कि मैं स्वयं अपने ज्ञान को कैसे बढ़ा सकता हूँ। इसका एक उदाहरण मैं देता हूँ। एक ज़माना था जब लोग टाइपराइटर सीखते थे और पैंतालीस चालीस पैंतीस साल उसी से एक काम कर लेते थे। आज जो मोबाइल पाँच साल पहले इस्तेमाल होता था वो अब कोई इस्तेमाल नहीं करना चाहता। कितना बदल जाता है। दूसरा हमें सीखना पड़ता है कि ये मोबाइल उस मोबाइल से कितनी और चीज़ें दे सकता है। तो हर व्यक्ति को अपना कौशल जो है उसको बढ़ाना पड़ेगा, नया कौशल सीखना पड़ेगा। इसलिए स्कूलों में ये सीखना पड़ेगा कि मैं नया ज्ञान कहाँ कहाँ से ले सकता हूँ, कैसे प्राप्त कर सकता हूँ। आशा की किरण यही है कि हमारे बच्चे इस सबको बहुत अच्छे ढंग से स्वीकार कर रहे हैं, समझ रहे हैं। अभी भी जब स्कूल बंद है तो ये बहुत ही आश्चर्यजनक घटना हुई है कि सारे अध्यापक, सारे बच्चे ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग में प्रवीण हो गए, सब कर रहे हैं। सेमिनार्स की जगह हर जगह वेबिनार्स हो रहे हैं, लोग लेक्चर देना सीख रहे हैं, सब सीख रहे हैं। तो नई तकनीक आ रही है और इस शिक्षा नीति का प्रभाव बहुत सकारात्मक पड़ेगा, ऐसा मेरा विश्वास है। हमें इसमें सकारात्मकता ही ढूंढनी पड़ेगी कुछ लोग नकारात्मकता ढूंढेंगे, उन्हें हम अपना कार्य करने दें, हम अध्यापकों को प्रशिक्षित होने के अवसर दें, उन्हें प्रेरणा दें, उनके साथ काम करने लगे तो निश्चित रूप से हम बहुत आगे तक शिक्षा में सुधार कर सकेंगे। सुधार तो हमेशा होते रहते हैं, शिक्षा एक गतिशील प्रक्रिया है, कोई भी नहीं कर सकता कि आज की पुस्तक अगले पाँच साल छः साल चलेगी, उसे बदलना ही पड़ेगा। कंप्यूटर की पुस्तकें लिखी जाती हैं तो जो किताब दस साल पहले लिखी थी आज वो किसी काम की नहीं रही, हर जगह होता है। तो मैं समझता हूँ, मैं आपके सभी लोगों को यही कहना चाहूँगा कि हर व्यक्ति को नई शिक्षा नीति के क्रियान्वयन में अपना अपना योगदान देना चाहिए, इसी से उसकी सफलता निर्धारित होती है। नहीं, बहुत सी चीज़ें शुरू हो गई, जैसे पाठ्यक्रम बनाने की बात शुरू हो गई है। जो नई संस्थाएं, नियामक संस्थाएं जैसे यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन है, ए आई सी टी है, इनके मर्जर की प्रोसेस शुरू हो जाएगी। अध्यापकों के प्रशिक्षण की योजनाएं योजनाएं बन गई हैं, चार वर्षीय पाठ्यक्रम शुरू हो चुका है कई जगह और उसको बढ़ाया जाएगा। तो बहुत सी चीज़ें तो अभी शुरू हो जाएंगी। हाँ, कुछ लक्ष्य रखे गए हैं, जैसे पचास प्रतिशत बच्चे उच्च शिक्षा में आ जाएं तो उसके लिए उन्होंने कहा है कि वो तीस पैंतीस तक हो पाएगा, करे धीरे धीरे चलेगा। ऐसे ही हर बार जो नीतियाँ बनती हैं उनका क्रियान्वयन समय के साथ होता है और बहुत तेज़ी से क्रियान्वयन शुरू होने वाला है।
ज्ञान में निवेश सबसे अच्छा ब्याज देता है और नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस से भी यही उम्मीद जताई जा रही है। हमें आशा है कि भारतीय शिक्षा प्रणाली के लिए ये शिक्षा नीति एक मील का पत्थर साबित होगी। लेकिन कई लोगों के मन में कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। आपके मन में भी नई शिक्षा नीति से जुड़े हुए क्या-क्या सवाल हैं, कमेंट सेक्शन में आप हमें ज़रूर लिखें और अगले वीडियो में हम आपसे जल्द मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।